कोरोना महमारी के प्रकोप से बचाने के लिए ओक्सीजन को लेकर हलकम हर जगह मचा हुआ है। ये दिक्कट सर्फ यूपी और दल्ली की नहीं बलकि पूरे देश की है। ओक्सीजन की किल्लक को लेकर अव्विपक्षी पार्टियों के नेताउन बीजेपी सरकार को घेड़ना शुरू कर दिया है। वहीं उत्तरप्रदेश के प्रतापगड में कॉंग्रेस नीता प्रमोद तिवारी ने भी ओक्सीजन के किल्लक को लेकर प्रधान मंत्री नरेंद मोधी को जम कर घेरा है। कॉंग्रेस नीता प्रमोत तिवारी ने कहा कि देशवासियों के लिए वैक्सीन और औकसीजन की आपूर्ति करने में हम सक्षम नहीं हो पा रहे हैं और वैक्सीन एवं औकसीजन का निर्याद किया जा रहा है ये बेहध ही पिड़ा दायक। प्रमोत तिवारी ने कहा कि देश जवाब मांग रहा है, 14 महीनों में कोरोना से लड़ने के लिए क्या किया, लोग मर रहे हैं और जरूरत से दोगुनी ऑक्सिजन निर्यात कर दी गए। लोग अपनों को खो रहे हैं, तीन लाग बत्यस हजा तो आप तक दुनिया में कभी किसी देश में पूरे दौर में नहीं हुआ, एक दिन में लोग संकरमित हो रहे हैं करोना से, बच जानना चाहिता हूं पर दान मती जी, आप ने और आपकी सरकार ने यह इजाज़त क्यों पूरी कि आक्सीजन सामान से दुगना जादा दसवीश प्रसत नहीं हुआ है, इसके सांथ ही प्रमोत तिवारी ने कहा कि विज्ञानिकों ने पहले ही कह दिया था, कि अगर कोरोना के दूसरी लहर आएगी, तो बहुत ही घातक होगी, लेकिन सरकार ने ध्यान नहीं दिया और चुनाव कराते ने